साथियों, मैं Seema Gupta आज फिर आप सभी के बीच आप सभी के हितों से संबंधित मुद्दे को लाई हूँ। और आज का जो विषय है, बेहद खास विषय है और आज का विषय है lockdown फोर और युवाओं का भविष्य। आज का विषय है lockdown फोर और युवाओं का भविष्य। इस चर्चा परिचर्चा में मेरे द्वारा आपको बताया जाएगा कि यह lockdown फोर में जो भी भारत सरकार, राज्य सरकार द्वारा जो दिशा निर्देश लाए जा रहे हैं, वह हम सभी को कोविड नाइन्टीन से बचाने के दृष्टिगत लाए गए हैं। और इस दौरान कुछ ऐसे प्रतिबंध भी लगाए जा रहे हैं जो युवाओं के बीच काफ़ी प्रश्न और शोध का विषय हो रहा है और वह निराश भी हो जा रहे हैं कि क्या इस दौरान परीक्षाओं का आयोजन नहीं होगा, क्या इस दौरान नई भर्तियाँ नहीं होंगी, क्या इस दौरान हम I S P C S की तैयारी नहीं करेंगे, क्या इस दौरान हम प्रदेश के सर्वोच्च संस्था उत्तर प्रदेश सचिवालय में समीक्षा अधिकारी पद प्राप्त करने के लिए एलिजिबल नहीं हैं, आदि तमाम प्रकार के प्रश्न आप सभी द्वारा किया जा रहा है। तो इसी क्रम में मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी तक संदेश देना चाहती हूँ कि आप निराश न हो, आप उदास न हो, बल्कि आप सभी का भविष्य सुरक्षित है। आप ही देश के भविष्य हैं, तो फिर भविष्य के साथ किसी प्रकार का समझौता भारत सरकार और राज्य सरकार द्वारा किया जाना नहीं है। आप सभी के विकास के लिए निरंतर भारत सरकार और राज्य सरकार द्वारा लगा गया है, लेकिन वर्तमान में जो परिदृश्य है उस परिदृश्य में हम सबकी प्राथमिकता होनी चाहिए, चाहे वह भारत सरकार हो या राज्य सरकार हो या आप हो, सबकी प्राथमिकता होनी चाहिए कि सबसे पहले हम कोविड नाइन्टीन के इस लड़ाई में विजय प्राप्त करें, क्योंकि जब तक हम कोविड नाइन्टीन के इस लड़ाई से बाहर नहीं आएंगे तब तक स्थितियाँ सामान्य नहीं होंगी। अतः इस दौरान कुछ हमें ऐसे प्रतिबंध को भी देखने होंगे जो कि कोविड नाइन्टीन के पराजय के लिए जरूरी है। जब तक कोविड नाइन्टीन पराजित नहीं होगा तब तक हमारा भविष्य स्टेबल कैसे हो सकता है? और जब तक हम कोविड से पूर्णतया सुरक्षित नहीं होंगे तो निश्चित रूप से हमें कुछ स्पेशल सुरक्षात्मक उपाय जरूरी हैं ताकि हम अपने देश को इस महामारी से बचा सकें। अतः साथियों, आप सभी से यह कहना है कि आप निराश न हो, उदास न हो, और यदि आप परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप परीक्षा की तैयारी अपने जोरों शोरों से करिए। जैसी स्थितियां सामान्य होंगी सब कुछ पहले जैसा ही होगा, क्योंकि इस समय यदि भीड़ एकत्रित किया जाएगा तो इससे कहीं ना कहीं कोरोना महामारी फैलने का पूरा चांस है। और यदि कोरोना महामारी फैल गया तो आप कैसे सुरक्षित होंगे? अतः सबकी यह प्राथमिकता होनी चाहिए कि हम सभी कोरोना महामारी से सबसे पहले सुरक्षा प्राप्त करें। परीक्षा निश्चित रूप से होगा, आज नहीं तो कल होगा, लेकिन परीक्षा अवश्य ही होगा आप लोगों का। और नियुक्तियाँ भी आप सभी की अवश्य होगी, आज नहीं तो कल होगा, लेकिन अवश्य होगा। लेकिन वर्तमान प्राथमिकता है कोरोना के इस महामारी से हम सभी को निजात दिलाना, क्योंकि वर्तमान में लगातार कोरोना के संक्रमण फैलते जा रहे हैं। अतः इसको दूर करने के लिए आप सभी का सहयोग अपेक्षित है। आप धैर्य बनाए रहिए और अपनी तैयारी को पूर्णतः जोरों से करिए, क्योंकि जब भी परीक्षा आयोजित होगा तो आप अवश्य ही परीक्षा देने के साथ साथ सफल भी हो। इसलिए आप सभी से अनुरोध है कि आप अपनी धैर्य को न तोड़ें, आप अपने परीक्षा की तैयारी को न छोड़ें, बल्कि आप अपने परिश्रम को और दुगनी गति से लगाइए ताकि एक अटेम्प्ट में ही आप इस परीक्षा को क्रैक कर ले और प्रदेश के सर्वोच्च संस्था उत्तर प्रदेश शासन में समीक्षा अधिकारी बनकर आए। साथियों, इसी महत्वपूर्ण सूचना संदेश के साथ कि आप निराश न हो, जैसी स्थितियां सामान्य होगा वैसी परीक्षाओं का आयोजन किया जाएगा। और आप सभी को मैं इसी आशा विश्वास के साथ बेस्ट ऑफ लक कहती हूँ और इसी संदेश के साथ Seema Gupta आप सभी से विदा लेती है। नमस्कार।